हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो solution detect. आज के इस वीडियो में बताएंगे आप अपने कंप्यूटर या पीसी को अपने से खुद से अपने घर में कैसे format कर सकते हो। आपको कोई ज़रूरत नहीं है आप अपने पीसी को किसी दुकान या किसी मैकेनिक के पास ले जाने का। सिर्फ आप सिर्फ आपके पास एक पेन ड्राइव होना चाहिए, खुद से आप अपने सिस्टम को format कर सकते हो। आज के डेट में भी बहुत सारा ऐसे कंप्यूटर ऑपरेटर है जो अपने सिस्टम को format कराने के लिए किसी कंप्यूटर दुकान या फिर किसी मैकेनिक किसी दुकान में ले जाना पड़ता है और उस वक्त उसको लगभग 200 से 500 रुपया पे करना पड़ता है। तो वो 200 या 500 हो जो भी हो, वो अमाउंट बचाने के लिए आप ये वीडियो ज़रूर देखिएगा। इसमें ए टू जेड बताएंगे आपको आप अपने पेन ड्राइव को बूटेबल ड्राइव कैसे बना सकते हो और बूटेबल ड्राइव बनाने के बाद आप अपने सिस्टम को कभी भी format कर सकते हो, लाइफ टाइम कभी भी format कर सकते हो अगर आप अपने पेन ड्राइव को सही ढंग से रख पाए तो। तो इस वीडियो में बताएंगे आपको आप अपने सिस्टम को, चाहे पीसी हो, laptop हो, विंडोज 7 हो, 10 हो, 8 हो, जो भी हो, आप अपने laptop को format कर सकते हो। सिर्फ और सिर्फ एक पेन ड्राइव आपके पास होना चाहिए। एक पेन ड्राइव लगभग कम से कम सोलह से बत्तीस जीबी का होना चाहिए और इसका आप ऑनलाइन परचेज करोगे तो आप देख सकते हो कुछ इस तरह से दाम पड़ेगा, लगभग 300 से 400 रुपया तक दाम पड़ेगा। अगर आप मार्केट में लेने जाओगे तो यहाँ से ऑनलाइन से भी 50 रुपया शायद 80 रुपया तक कम मिलने वाला है। तो अगर आपको जानना है आप अपने सिस्टम को, अपने पीसी या laptop को कैसे format करोगे, चाहे उसमें विंडोज़ 10 डाला है या फिर 7 या फिर विंडोज़ 8, 8.1 जो भी हो, अगर आपको जानना है तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। इसमें आपको ए टू जेड जानकारी देंगे, आपको पूरी तरह से समझ में आ जाएगा और आप अपने सिस्टम को खुद से format कर सकते हो, कहीं भी जरूरत नहीं है आपको ले जाने का। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ये भी बता देना चाहते हैं, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को Subscribe कीजिएगा solution detect को, और भी इसी तरह की जानकारी आपको लगातार मिलते रहेगा। तो सबसे पहले हम चलते हैं गूगल में। गूगल में आने के बाद आपको टाइप करना है जो भी आप डाउनलोड करना चाहते हो, जैसे कि अभी हम विंडोज़ 10 लिखते हैं, विंडोज़ 10, चलो प्रो हटा देते हैं क्योंकि आप कंफ्यूज हो जाओगे क्योंकि हम प्रो यहाँ टाइप कर रहे हैं इसलिए। विंडोज़ 10 डाउनलोड मारोगे एंटर। अब ये देखिए, और ये और आप ये ध्यान रखिएगा, आप किसी अदर्स वेबसाइट से डाउनलोड ना कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि अदर्स वेबसाइट से डाउनलोड करोगे तो उसमें कुछ कोडिंग डाला जाता है, उसमें कुछ कोडिंग भी मिल जाता है मिक्स में। बहुत सारा वेबसाइट ऐसा नहीं है, लेकिन बहुत सारे वेबसाइट ऐसा होगा जो आप डाउनलोड कर रहे हो आईएसओ फाइल, ठीक है, जो आप डाउनलोड करना चाहते हो उसमें कुछ कोडिंग दे दिया जाता है। और जब भी आप अपने सिस्टम को ऑन करते हो और ऑनलाइन आते हो तो आप अपना पूरा डाटा वो कलेक्ट कर लेता है। तो इसलिए आप ऑफिशियल साइट से माइक्रोसॉफ्ट डॉट कॉम के ऑफिशियल साइट से ही डाउनलोड करें। तो देखिए आप जैसे ही यहाँ पर आओगे, सर्च करने के बाद विंडोज 10 डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ सर्च करना पड़ेगा। जैसे ही सर्च करोगे सबसे पहला ऑप्शन में क्लिक करना है। आप यहाँ जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको डाउनलोड करने का सबसे आसान तरीका बता देते हैं, ठीक है।
जैसे कि अभी यहाँ डाउनलोड में अगर क्लिक करोगे तो ये लगभग चार से पाँच एमबी क्या होगा, लेकिन आप विंडोज टेन अगर डाउनलोड करना चाहोगे तो वो लगभग पाँच जीबी का होगा, ठीक है। सबसे पहले आप अपना पाँच जीबी डाटा स्टॉक रखिए, पाँच जीबी से ज़्यादा हो और बेहतर होगा। ये होम पेज खुलने के बाद आपको क्या करना होगा, यहाँ पर देखिए तीन डॉट है, यहाँ पर क्लिक कीजिए। फिर यहाँ देखिए मोर टूल्स का ऑप्शन है, यहाँ पर आइए। फिर यहाँ देखिए डेवलपर टूल्स का ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको फिर से यहाँ तीन डॉट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर क्लिक कीजिए। फिर यहाँ सेटिंग वाले ऑप्शन में, सॉरी सेटिंग नहीं, मोर टूल्स वाले ऑप्शन में जाइए। फिर यहाँ आपको देखने को मिलेगा एक ऑप्शन नेटवर्क कंडीशन, इसमें आपको क्लिक करना है। आप इसमें जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ देख सकते हो नीचे एक ऑप्शन दिख रहा है डिसेबल कैच का ऑप्शन, कैचिंग का ऑप्शन, एक नेटवर्क का ऑप्शन है। तो नीचे और एक ऑप्शन है और नीचे और एक ऑप्शन है यूजर एजेंट। तो आप इसमें अनचेक कर दीजिए, इसे ये चेक रहेगा ये बॉक्स, आप इसे अनचेक कीजिए। और यहाँ देखिए एक कस्टम का ऑप्शन खुल चुका है, आप इसमें क्लिक कीजिए और यहाँ सेलेक्ट कर लेना है आपको। यहाँ देखिए क्रोम एंड्रॉइड मोबाइल, ये सेलेक्ट कर देना है, या फिर इन दोनों में से कोई भी सेलेक्ट कर सकते हो, Chrome Android mobile high end और यहाँ Chrome and Chrome Android mobile, इसमें आप क्लिक कीजिए। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको एक बार रिफ्रेश करना है, ब्राउजर को रिफ्रेश कर देना है। आप रिफ्रेश करने के बाद कुछ सेकंड, लगभग 10 सेकंड ये टाइम लेगा। 10 सेकंड के बाद यहाँ डाउनलोड का ऑप्शन खुल जाएगा, ठीक है। यहाँ देखोगे ये रहा ऑप्शन आ चुका है। आप इसे आप यहाँ क्लोज कर सकते हो, ये वाला ऑप्शन यहाँ पर देखिए, इसे हम क्लोज कर देते हैं। अब ये खुल गया है। तो सबसे पहला ये ऑप्शन नहीं था यहाँ पर, जब वो सब सेटिंग किए तो ये ऑप्शन खुल के आया है। देखिए सेलेक्ट एडिशन, सेलेक्ट एडिशन में आपको यहाँ सेलेक्ट करना है विंडोज 10। देखिए आप विंडोज 10 सेलेक्ट किए, कंफर्म में क्लिक किए तो ये थोड़ा ब्राउजिंग चेक करता है, ये हो गया। अब यहाँ सेलेक्ट दी प्रोडक्ट लैंग्वेज, तो आपका लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, किस भाषा में आप अपना विंडोज 10 डाउनलोड करना चाहते हो। तो यहाँ आपको इंग्लिश सेलेक्ट करना है या फिर जो भी आपका लैंग्वेज है वो सिलेक्ट कीजिए। तो हम यहाँ इंग्लिश सेलेक्ट कर देते हैं, फिर यहाँ कंफर्म में क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ क्या करेगा, बता रहा है कि आपको विंडोज 10 किस बिट में चाहिए, बत्तीस बिट चाहिए या चौसठ बिट चाहिए। तो आप अपने हिसाब से डाउनलोड करें। तो हम बत्तीस बिट नहीं लेंगे, हम चौसठ बिट लेंगे, तो इसलिए हम चौसठ बिट में क्लिक करते हैं। तो आप यहाँ देखोगे ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया, ठीक है। अब यहाँ ध्यान से देखोगे तो ये लगभग पाँच जीबी का है, ठीक है। चलिए हम इसे शो मोर में क्लिक करते हैं और यहाँ देख सकते हो ये पाँच जीबी का है और ये डाउनलोड हो रहा है। तो इसे हम पहले से ऑलरेडी डाउनलोड कर चुके हैं। चलिए हम इसे पॉज करते हैं। अब हम आपको दिखाते हैं जो डाउनलोड करके रखे हैं हम, ठीक है। चलिए ये सब पता नहीं क्या क्या खुल जाता है, इसे हम हटा देते हैं अभी। और यहाँ देख सकते हो अभी हम डाउनलोड फाइल में चलेंगे और यहाँ देख सकते हो, सॉरी ये रहा विंडोज 10 पाँच जीबी का ऑलरेडी हम पहले डाउनलोड कर चुके हैं, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद और एक सॉफ्टवेयर आपको जरूरत पड़ेगा जिसे आप बूटेबल बनाओगे, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हो मैं ये चारों फाइल पहले से डाउनलोड कर चुका हूँ, जैसे विंडोज 10, अब यहाँ देख सकते हो विंडोज 7 अल्टीमेट बत्तीस बिट है ये, ये विंडोज 7 प्रोफेशनल चौसठ बिट है, विंडोज 10 चौंसठ बिट है, जो अभी अभी हम इसे डाउनलोड किए पाँच जीबी का, ठीक है। अब यहाँ देख सकते हो विंडोज 7 अल्टीमेट चौंसठ बिट, मतलब विंडोज अल्टीमेट जो है बत्तीस और चौंसठ दोनों है मेरे पास। तो मैं इतना सिस्टम क्यों रखा हूँ, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी जो है पांच सिस्टम है, मतलब एक पीसी है, चार laptop है, जो दो में विंडोज 10 चलाते हैं और तीनों में विंडोज 7 चलाते हैं, ठीक है। तो इसलिए मैं पूरा सिस्टम डाउनलोड करके रखा हूँ। अभी हम इसे बूटेबल बनाएंगे। बूटेबल बनाने के लिए आपको एक सोफ्टवेयर का जरूरत है और एक पेन ड्राइव का जरूरत है, जो आपके पास कम से कम बत्तीस जीबी ले लीजिए अगर चार पांच सिस्टम इंस्टॉल करना है, बूटेबल बनाना है तो। जैसे कि विंडोज 7, विंडोज 8, विंडोज 10 अगर आपको बूटेबल बनाना है तो आपके पास कम से कम सोलह जीबी का मेमोरी कार्ड मतलब पेन ड्राइव होना चाहिए। चलिए ये सब डाउनलोड कंप्लीट हो गया। अब आपको जरूरत है ये वाला सोफ्टवेयर। चलिए हम आपको दिखा देते हैं ये ये वाला सोफ्टवेयर। यहाँ देखिए Windows win setup format USB, इसे ओपन कीजिएगा। इसका जो भी डाउनलोड लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। अब यहाँ देखिए अगर आपका बत्तीस बिट अगर इंस्टॉल करना चाहोगे तो ये वाला फाइल ओपन करना है, अगर चौंसठ बिट है तो ये वाला ओपन करना है, ठीक है। तो चलिए हम इसे ओपन कर देते हैं, मतलब ओपन करो या रन करो सेम होगा। अब ये देखिए यस का ऑप्शन आएगा, यस कीजिएगा, अब कुछ इस तरह से खुल के आएगा, ठीक है। अब यहाँ देखो, यहाँ बता रहा है कि नो यूएसबी डी, तो उसके बाद आपको क्या करना है, आपका जो भी पेन ड्राइव है, यूएसबी ड्राइवर है, उसे आप अपने सिस्टम में कनेक्ट कीजिएगा। तो चलिए हम अभी कनेक्ट कर रहे हैं और आप यहाँ ध्यान दीजिएगा, यहाँ नाम चेंज होने वाला है, ठीक है, क्योंकि यहाँ ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लिया जाएगा अब जो भी पेन ड्राइव लगाओगे अपने सिस्टम में। चलिए हम यहाँ पेन ड्राइव लगा दिए हैं। अब यहाँ देखोगे ये ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लिया है, ठीक है। उससे पहले हम दिखा देते हैं मेरा पेन ड्राइव में अभी कितना सिस्टम ऑलरेडी है। यहाँ देखिए मेरा पेन ड्राइव बत्तीस जीबी का है और इसे हम ओपन करते हैं तो अभी सिर्फ और सिर्फ विंडोज 7 ही इसमें डाले हैं। आप सोचोगे कि सिर्फ और सिर्फ इसे पेन ड्राइव लगा के इसे कॉपी पेस्ट कर देंगे, नहीं होगा, इसे बूटेबल बनाना पड़ता है, ठीक है। तो चलिए हम इसे साइड में करते हैं, इसे क्लोज करते हैं। तो सबसे पहले बूटेबल बनाने के लिए यहाँ देखिए auto format with F B, इसमें क्लिक करना है। अब यहाँ बत्तीस, यहाँ कुछ भी छेड़खानी नहीं करना है। यहाँ बत्तीस फैट बत्तीस में सेलेक्ट है, इसे वहीं पर सेलेक्ट रहने दे। उससे पहले यहाँ देखिएगा मेरा पेन ड्राइव जो है उनतीस जीबी का है, लेकिन खाली जो है स्पेस जो है बीस जीबी है, ठीक है। और नौ जीबी जो है ये मेरा विंडोज 7 का जो है तीनों सिस्टम उसमें ऑलरेडी इंस्टॉल कर दिए हैं, इसलिए नौ जीबी वो भर चुका है। अब चलिए आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ देखिए एडवांस ऑप्शन में आपको क्लिक करना है और यहाँ देखिए एक ऑप्शन मिलता है कस्टम मेनू, इसमें आपको क्लिक करना है। फिर ये क्लोज कर देना है, क्लोज कर दिए। अब यहाँ देखिए आपका जो भी आईएसओ फाइल है, ठीक है, जो अभी डाउनलोड किए हो आप, जो आपने अभी डाउनलोड किए हो विंडोज 10 या 7 जो 8 जो भी है आईएसओ फाइल, उसमें आपको देखिए विंडोज विस्ता और 8 10 जो भी है इसमें आप क्लिक कीजिएगा और यहाँ देखिए चॉइस फाइल का ऑप्शन है, यहाँ पर चॉइस फाइल में क्लिक कीजिएगा। उसके बाद अपना जो भी आईएसओ फाइल बूटेबल बनाना चाहते हो उसे सिलेक्ट कीजिएगा। तो चलिए हम, हम चलते हैं, कहाँ पर रखे हैं ये एक बार देख लेते हैं सही से। यहाँ देख लीजिए जी फाइल में रखे हैं, जी ड्राइव में।
तो हम चलते हैं जी ड्राइव में, फिर विंडोज सेवन ओपन करते हैं। फिर यहाँ विंडोज टेन अभी हम बनाएंगे बूटेबल। अब बैटरी लो हो चुका है, चलिए हम इसे क्लोज करते हैं पहले। अब देखिए विंडोज टेन हम यहाँ सेलेक्ट करते हैं और ओपन में क्लिक करते हैं, यहाँ ओके करते हैं तो यहाँ देख सकते हो विंडोज टेन आ चुका है। एक बार हम चार्ज में लगा लेते हैं, चार्ज में लगा चुके हैं। अब यहाँ सेलेक्ट कर चुके हो आप अपने सिस्टम में, आप अपने पेन ड्राइव में जो भी आईएसओ फाइल डालना चाहते हो, मतलब बूटेबल बनाना चाहते हो, वो सिलेक्ट तो कर चुके हो आप। अब यहाँ आपको सिर्फ कुछ नहीं करना है, यहाँ पर गो में क्लिक करना है। जैसे ही सिलेक्ट कर लोगे यहाँ देख सकते हो विंडोज टेन आ चुका है। अब यहाँ सिर्फ गो में क्लिक करना है और येस में एक बार क्लिक करना है, फिर से एक बार येस में क्लिक करना है। अब यहाँ थोड़ा सा टाइम लेगा, ठीक है। जैसे कि आपका पाँच जीबी है आपका फाइल, आपका फाइल जो है पाँच जीबी का है तो इसमें थोड़ा टाइम लेगा। अगर टू जीबी है, जैसे कि विंडोज सेवन अल्टीमेट जो है ढाई जीबी का होता है तो उसमें टाइम कम लेगा। तो यहाँ आपका एक नाम दे देना है, जो भी नाम देना है। चलिए हम विंडोज टेन कर देते हैं, ओके में क्लिक करते हैं। फिर यहाँ सेटअप का नाम देना है, ठीक है। जब आप सेटअप करोगे, मतलब जैसे ही format करने जाओगे तो ये यहाँ पर जो नाम लिखोगे वहाँ शो करेगा। विंडोज टेन लिख देते हैं और यहाँ ओके में क्लिक करते हैं। अब ये अपना काम स्टार्ट कर दिया। अब यहाँ थोड़ा सा टाइम लेगा, आप इसे टाइम दे दीजिए लगभग पाँच से सात मिनट तक। तो चलिए हम पाँच से सात मिनट तक वीडियो पॉज करते हैं और आगे आपको दिखाते हैं। यहाँ देखोगे कुछ इस तरह से प्रोसेसिंग लेगा, ठीक है। जैसे ये प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाएगा, यहाँ देखोगे कुछ इस तरह से चलना स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन ये टाइम थोड़ा लेगा। मेरे यहाँ थोड़ा स्पीड हो रहा है, लेकिन आपका थोड़ा टाइम ले लेगा, क्योंकि डिपेंड करता है सिस्टम में, आपका जितना हाई फाई सिस्टम है वैसे ही काम करेगा। तो आप यहाँ देख सकते हो लगभग ये कंप्लीट हो चुका है। नीचे यहाँ देख सकते हो फाइव पॉइंट फोर जी बी और यहाँ five point four G B complete हो चुका है। अब यहाँ देखोगे कंप्लीट का ऑप्शन आएगा, मतलब डन कंप्लीट हो गया, उसका डन का ऑप्शन आएगा, यहाँ देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको दिखाएंगे अभी हम विंडोज सेवन या फिर टेन, उसके बाद कैसे ऐड कर सकते हो इसमें, मतलब सब एक ही पेन ड्राइव में सभी आप बूटेबल कैसे बना सकते हो सभी सिस्टम का। अभी आप मेरे, अभी अगर आप यहाँ ध्यान दोगे ना तो इसमें देखोगे विंडोज, ये मेरा पेन ड्राइव है विन सेटअप, यहाँ उनतीस का उनतीस जीबी खाली है, ठीक है, क्योंकि मैं पहले format कर चुका था अपना पेन ड्राइव। format कैसे किए थे, यहाँ पर देखोगे एक ऑप्शन था ऑटो format, इसमें क्लिक कर दिए थे और वो format हो गया था। तो यहाँ देखोगे जॉब डन का ऑप्शन आ चुका है, आप यहाँ पर क्लिक करोगे, जैसे ही क्लिक करोगे तो ये कंप्लीट हो चुका है। फिर से ये अपना जो भी पेन ड्राइव है वो यहाँ डिटेक्ट कर चुका है, यहाँ देखोगे। तो चलिए हम इस पेज को रिफ्रेश करते हैं और यहाँ दिखाते हैं पेन ड्राइव कितना भर चुका है। यहाँ देखोगे ये उनतीस जीबी का है, पाँच जीबी इसमें आ गया है और चौबीस जीबी अभी खाली है। तभी हम इसमें इस पेन ड्राइव में फिर से विंडोज सेवन का प्रोफेशनल इसमें ऐड करेंगे, आईएसओ फाइल इसमें bootable बनाएंगे। तो इसमें हम क्लिक करते हैं फिर से, लेकिन याद रखिए पहली बार हम क्या किए थे, ऑटो format में चेक मार्क किए थे, ठीक है। इस बार चेक मार्क नहीं करेंगे, ठीक है। अगर चेक मार्क कर दोगे ना तो ये format हो जाएगा पेन ड्राइव और फिर से दोबारा से इंस्टॉल होगा, ठीक है। तो इसे पहली बार आपको जब जो भी फाइल, जो भी आईएसओ फाइल पहली बार आप इसमें इंस्टॉल करोगे, मतलब bootable बनाओगे, तो इसमें क्लिक करना है। और दूसरी बार अगर आप इसे ऐड कर रहे हो सेवन एट, तो इसमें ऑटो वाले ऑप्शन में आपको क्लिक नहीं करना है, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ एडवांस वाले ऑप्शन में आना है और फिर से वही कस्टम वाले ऑप्शन में क्लिक करना है, इसे क्लोज करना है, फिर से यह चेक मार्क करना है विंडोज विस्ता इसमें, और फिर से आपका फाइल उठा लेना है जो भी आप इसमें ऐड करने वाले हो। तो हम अभी प्रोफेशनल सेलेक्ट कर देते हैं और यहाँ देखोगे प्रोफेशनल आ चुका है। फिर से आपको गो में सिर्फ क्लिक कर देना है। अब ये क्या करेगा, फिर से नाम पूछ रहा है, तो अभी हम विंडोज 7 डाल देते हैं, ओके में क्लिक करते हैं। फिर सेटअप का नाम पूछ रहा है, तो हम विंडोज सेवन, विंडोज सेवन पी दे देते हैं, ठीक है, क्योंकि प्रोफेशनल है, प्रोफेशनल वाला इसमें ऐड हो रहा है, इसलिए हमें यहाँ कैपिटल में पी दे देते हैं, पी लगा दिए। अब इसे हम ओके कर देते हैं। अब ये फिर से वही प्रोसेस स्टार्टिंग होगा। अभी हम फिर से वीडियो स्टॉप कर लेते हैं। इसी तरह हम चारों को ऐड कर लेते हैं फटाफट। तो अब यहाँ देख सकते हो फाइनली जो है यहाँ विंडोज 7 जो मेरा था विंडोज 7 प्रोफेशनल, यहाँ देख सकते हो विंडोज 7 प्रोफेशनल ये भी पेन ड्राइव में आ चुका है, मतलब bootable बन चुका है। अभी सिर्फ और सिर्फ विंडोज 7 का अल्टीमेट और एक ऐड करेंगे। तो चलिए ये भी जॉब डन लिख के आ जाएगा, ये कंप्लीट हो चुका है। यहाँ देख सकते हो तीन जीबी का है, लगभग चार जीबी का, three point zero nine GB. चलो ये भी कंप्लीट हो चुका है, इसे हम ओके करते हैं। जॉन डॉब लिख के आ गया, जॉब डन लिख के आ गया। अब इसे ओके करते हैं, फिर से वही प्रोसेस करते हैं, सिर्फ इसमें एडवांस वाले ऑप्शन में क्लिक करते हैं, कस्टम में क्लिक करते हैं, इसे हटाते हैं और फिर से और एक फाइल चॉइस कर लेते हैं विंडोज 7 अल्टीमेट चौसठ बीट। इसे हम सेलेक्ट करते हैं, ओपन करते हैं, फिर से हम गो में क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ फिर से एक नाम देते हैं विंडोज 7, फिर से यह सेटअप का नाम देंगे, बोला एग्जिट, ये नाम ऑलरेडी पहले है तो इसलिए विंडोज अल्टीमेट विंडोज 7 you दे देते हैं अल्टीमेट। इसे हम ओके करते हैं। फिर से यहाँ सेटअप का नाम दे देते हैं विंडोज 7 you ultimate, okay में क्लिक करते हैं। अब ये फिर से काम स्टार्ट कर दिया। चलिए अब इसे कंप्लीट होने दीजिए, उसके बाद आपको दिखाते हैं format कैसे करते हैं। format के लिए आपको bootable को कैसे एनेबल करना है, तो वीडियो आप लास्ट तक जरूर देखिए। तो फाइनली जो है डन हो चुका है, कंप्लीट हो चुका है ये मेरा पूरा प्रोसेस। यहाँ देखिए जॉब डन लिख के आ गया। अब इसे हम ओके करते हैं और यहाँ सिर्फ आपको एग्जिट कर देना है, ठीक है। ये कंप्लीट हो चुका है। मेरे एक पेन ड्राइव में तीन सिस्टम इंस्टॉल हो चुका है, ऐड हो चुका है, एक विंडोज 10, विंडोज 7 अल्टीमेट, विंडोज 7 प्रोफेशनल। इसे हम रिफ्रेश करते हैं, यहाँ देख सकते हो मेरा पेन ड्राइव, इसे हम रिफ्रेश करते हैं तो ये अभी कंप्लीट हो चुका है। अभी हम क्या करेंगे, इसमें एग्जिट में क्लिक करेंगे, ठीक है। ये एग्जिट कर दिए और देखोगे मेरा पेन ड्राइव अभी उनतीस जीबी में से सत्रह जीबी आ गया है, मतलब तीनों सिस्टम इसमें आ चुका है। अभी अब यहाँ सिर्फ आपको एक बार एग्जिट कर देना है। यहाँ देख सकते हो एग्जिट का ऑप्शन है, एग्जिट करोगे ये पेन ड्राइव आप निकाल लीजिए। अब format करने का ऑप्शन क्या रहा, तो आपको क्या क्या करना पड़ा, देखिए विंडोज 10 और 7 आपको डाउनलोड करना है। आईएसओ फाइल विंडोज 10 कैसे डाउनलोड करते हैं वो तो दिखा दिए। विंडोज 7 आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो, उन सबका लिंक, ठीक है, जो भी डाउनलोड लिंक है उन सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। अभी आप क्या करोगे, और ये जो फाइल आपको दिखाए, जो चलिए हम आपको दिखा देते हैं, ये file win setup format USB, ये फाइल भी आपको डाउनलोड लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब क्या करना है आपको, सिर्फ अपना पेन ड्राइव फिर से लगा देना है अपने सिस्टम में। चलिए हम लगा देते हैं एक बार और सिस्टम को रीस्टार्ट करना है। ये लगा दिए अपना पेन ड्राइव हम अपने laptop में और अब अपना एक बार सिस्टम रीस्टार्ट कीजिए। चलिए रीस्टार्ट कर लेते हैं।
अब यहाँ देख सकते हो मैं अपना सिस्टम जो रिस्टार्ट कर चुका हूँ। अब यहाँ रिस्टार्ट होने के बाद आपको क्या करना है, अपने कीबोर्ड में, ठीक है, रिस्टार्ट हम करते हैं, अपने कीबोर्ड में F9 press करना है। तो चलिए F9 आपको चार पांच बार प्रेस करना है। अब यहाँ जैसे ही स्टार्ट होगा अपना सिस्टम, आपके सिस्टम में F9 तीन चार बार पेस्ट करना है, ठीक है, तीन चार बार प्रेस करना है। ये देखिए ये सिस्टम आ चुका है। आप यहाँ ध्यान से देखोगे, यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो यहाँ लिखा गया है ISO bootable manager, ठीक है, विंडोज़ बूट मैनेजर। आपको इसमें नीचे वाले ऑप्शन में लेके आना है, ठीक है। यहाँ देखोगे USB hard drive, तो आपको USB hard drive में लेके आना है और एंटर दबाना है। आप एंटर जैसे ही दबाओगे तो आप यहाँ ध्यान से देखोगे, आप जो भी अपने पेन ड्राइव में डाले थे विंडोज़ 10, विंडोज़ 7, विंडोज़, जैसे कि इसमें नाम दिए थे मैंने, क्या नाम दिया था सबसे पहले विंडोज़ 10 वो आ चुका है। फिर नाम दिए थे विंडोज़ 7 P मतलब प्रोफेशनल। फिर देखिए विंडोज़ सेटअप 7 U मतलब अल्टीमेट। तो इस तरह से आपको सिलेक्ट करना है जो भी सिस्टम अपने ड्राइव में, सॉरी जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम अपने सिस्टम में डालोगे वो सिलेक्ट करना है। तो अभी हम विंडोज़ 10 डालेंगे तो इसलिए विंडोज़ 10 में सिलेक्ट है और सिर्फ आपको एंटर दबा देना है। आप एंटर जैसे दबाओगे तो कुछ इस तरह से फॉर्मेटिंग का लो, लोडिंग लेगा, इसे लोडिंग लेने दीजिएगा, ये लगभग दो मिनट टाइम लेगा। तो चलिए हम इसे अब यहाँ ध्यान से देखोगे तो विंडोज़ 10 आपका सेटअप ले चुका है, ठीक है। यहाँ देखोगे सबसे पहले अब अपना लैंग्वेज सेलेक्ट का ऑप्शन आएगा। यहाँ देखिए इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट, फिर यहाँ इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट, फिर यहाँ यूएसए लिख के आ गया है। तो यहाँ जो भी है वो डी बाय डिफ़ॉल्ट रहने दीजिए और आपको सिर्फ नेक्स्ट में क्लिक करना है। तो चलिए हम नेक्स्ट में क्लिक करते हैं और यहाँ इंस्टॉल नाउ में क्लिक करना है। आप जैसे इंस्टॉल नाउ में क्लिक करोगे यहाँ कुछ प्रोसेसिंग मतलब कुछ टाइम लेगा, आप इसे कंप्लीट होने दीजिए। तो चलिए कुछ इस तरह से यहाँ देखिए फिर से यहाँ की मांगेगा, विंडोज़ का की है आपके पास तो डाल दीजिए, अगर नहीं है तो यहाँ देखिए I don't have a product key, आप यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा ये कुछ वो डाल जो आप डालना चाहते हो वो सिलेक्ट कीजिएगा। तो हम विंडोज़ 10 प्रो हम इंस्टॉल करेंगे, तो यहाँ प्रो में सिलेक्ट करते हैं और ये नेक्स्ट में क्लिक करते हैं। अब नेक्स्ट में क्लिक करने के बाद आपको ये वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, I have में क्लिक कीजिएगा, एक्सेप्ट, और नेक्स्ट में क्लिक कीजिएगा। फिर यहाँ देखिए अपग्रेड और कस्टमाइज, तो आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कीजिए। हम यहाँ कस्टमाइज कस्टम में सेलेक्ट करते हैं और यहाँ देखोगे आपका जो भी ड्राइव है अपने सिस्टम में, ठीक है, पार्टीशन जो दिख, दिखाएगा सभी पार्टीशन यहाँ आपको दिखाई देगा। तो देखिए यहाँ एक मेरा पार्टीशन दिखा रहा है चार सौ अंठानबे एम बी का, और यहाँ एक एक सौ एम बी का, यहाँ एक सोलह एम बी का, यहाँ तीन सौ जी बी का, यहाँ फिर दिखाई दे रहा है छः सौ एम बी का, तो आपका जो भी सी ड्राइव है वो ध्यान रखिएगा, ठीक है। जैसे कि ड्राइव पार्टीशन फोर फाइव यहाँ दिख रहा है, तो सबसे पहला जो एक एम बी दिख रहा है, अगर इसी तरह आपका एम बी में कुछ दिख रहा है तो ये सब डिलीट करना है। तो हम ये सिलेक्ट किए, ये डिलीट किए एम बी वाला, ठीक है, यहाँ डिलीट कर दिए, ये डिलीट हो चुका है। देखिए चार सौ निन्यानवे, चार सौ निन्यानवे खाली हो चुका है। यहाँ एक सौ देखिए, एक सौ एम बी में एक सौ अड़सठ एम बी खाली है, एक सौ एम बी में सिर्फ अड़सठ एम बी खाली, ये भी डिलीट करते हैं। अब यहाँ सोलह एम बी दिख रहा है, ये सोलह एम बी का सोलह एम बी खाली है। अब यहाँ देखिए ये तीन सौ चार जी बी का है, इसे हम छोड़ते हैं। और यहाँ देखिए एम बी का है छः सौ बत्तीस एम बी, इसे हम डिलीट करते हैं। अब यहाँ नीचे करते हैं, सबसे नीचे यहाँ देखिए दो सौ आठ जी बी यहाँ लिखा गया, लेकिन मेरा सी ड्राइव जो है फाइव नंबर वाला, ठीक है, तो हम यहाँ सी ड्राइव सेलेक्ट करते हैं, यहाँ डिलीट में क्लिक करते हैं, ओके में क्लिक करते हैं, सी ड्राइव खाली हो गया। अब जहाँ भी इंस्टॉल करना है आपको उसमें सेलेक्ट कीजिए। चलिए ये सेलेक्ट किए, अब नेक्स्ट में क्लिक कीजिए। अब नेक्स्ट में जैसे ही क्लिक कीजिएगा, अब ये इंस्टॉल होना स्टार्ट कर लेगा। यहाँ देखिए ओके का ऑप्शन है, ओके में क्लिक कीजिए। अब ये देखिए ये इंस्टॉल होना स्टार्ट हो गया। अब कुछ इस तरह से प्रोसेसिंग लेगा, ये कंप्लीट हो जाएगा। अब चलिए इसे इंस्टॉल होने दीजिए, कंप्लीट होने दीजिए, उसके बाद हम आपको दिखाते हैं आगे क्या हो रहा है। अब यहाँ देखोगे getting file ready for installation, ये लगभग कंप्लीट हो चुका है 98%, ये देखिए 100% हो चुका है। अब यहाँ नीचे दो ऑप्शन है, वो तीनों में टिक आ चुका है, नीचे दो ऑप्शन है, इसमें थोड़ा सा टाइम लेगा, लगभग पाँच से सात मिनट टाइम लेगा। यहाँ देखिए ये अपडेटिंग हो रहा है, इंस्टॉलिंग अपडेट, और नीचे एक फिनिशिंग ऑफ लिखा है, वो भी उसमें टाइम लेगा दो से पाँच मिनट। तो ये इस तरह से कंप्लीट होगा। चलिए फिर से हम पॉज करते हैं थोड़ा वीडियो, उसके बाद आपको दिखाते हैं आगे का प्रोसेस क्या रहेगा। अब यहाँ देख सकते हो ये ऑटोमेटिक जो है रीस्टार्ट का ऑप्शन आ जाएगा, आपको कुछ नहीं करना है, ये ऑटोमेटिक तीन सेकंड थ्री सेकंड, ये देखिए वन सेकंड, ये कंप्लीट, ये रीस्टार्ट होने लगा है फिर से। अब यहाँ देखोगे आपका विंडोज़ की कुछ इस तरह से ओपन होगा, विंडोज़ टेन ये सक्सेसफुली जो है इंस्टॉल हो चुका है, ये रेडी हो चुका है आपका सिस्टम, ये ओपन हो रहा है। चलिए ओपन होने दीजिए, इसको देखते हैं किस तरह आपको देखने को मिलता है होम पेज। यहाँ देख सकते हो नीचे लिख के आ गया starting services, getting device ready thirty three percent, या सौ परसेंट होगा, पचास परसेंट हो गया, छियासठ परसेंट, तिरासी परसेंट, और ये लगभग हो गया सौ परसेंट, ये हो गया। अब देखिए गेटिंग रेडी, तो आप यहाँ देख सकते हो ये फाइनली जो है ओपन होने लगा है। गेटिंग रेडी होने में काफ़ी टाइम लगेगा आपका, लगभग पाँच से सात मिनट लग जाएगा रेडी होने में। अब रेडी होने के बाद कुछ इस तरह यहाँ देख सकते हो जस्ट ए मोमेंट लिख के आएगा और ये ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आपके सिस्टम में जो पहले ड्राइवर था, जो भी किस कुछ सिस्टम आप सेटिंग करके रखे थे, या फिर जो भी ऐप एप्लीकेशन या फिर जो भी सोफ्टवेयर है अपने सिस्टम का, ठीक है, जैसे कि बहुत सारे ड्राइव, जैसे कि वाईफाई ड्राइव, वाईफाई कनेक्ट कैसे होगा ऑटोमेटिक, वो सभी ड्राइव आप एक सॉफ्टवेयर के द्वारा ऑटोमेटिक इंस्टॉल कर सकते हो। अभी इसे ओपन होने दीजिए, उसके बाद आपको हम दिखाते हैं। अब यहाँ देखिए फाइनली जो है वो कंप्लीट होने के बाद आपका ये सिस्टम देखने को मिलेगा। अब यहाँ अपना लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। यहाँ देखिए यूनाइटेड स्टेट ऑटोमेटिक सेलेक्ट है, आपको येस में क्लिक कर देना है। फिर से ये जस्ट मोमेंट का ऑप्शन आएगा। अब यहाँ देखिए फिर से लैंग्वेज सेलेक्ट का ऑप्शन आ चुका है। यहाँ देखिए सबसे नीचे दो नंबर में लिखा गया है इंग्लिश इंडिया, हम सेलेक्ट कर देते हैं और येस में क्लिक कर देते हैं। अब जैसे सेलेक्ट करोगे फिर यहाँ बता रहा है कि कीबोर्ड वाला ऑप्शन हमें स्किप कर देना है। आप स्किप करो या ना करो वो आपकी मर्जी, देखिए हम स्किप कर दिए हैं। अब देखिए यहाँ इंटरनेट कनेक्शन मांग रहा है, internet connection I don't have internet में क्लिक करते हैं और यहाँ देखिए ये ऑप्शन आ गया है। अब यहाँ देखिए ये ऑप्शन आ गया, कनेक्ट नाउ का ऑप्शन है। यहाँ देखिए कनेक्ट विथ इंटरनेट सेटअप, इसमें क्लिक कर देते हैं। अब बता रहा है आप पीसी का नाम दीजिए, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पीसी का नाम दे देते हैं, जो भी नाम रखना चाहते हैं। अब यहाँ नेक्स्ट में क्लिक करते हैं। फिर यहाँ बता रहे हैं पासवर्ड रखिएगा तो पासवर्ड रखिए, अगर नहीं चाहते हो हम पासवर्ड अभी नहीं रखेंगे, हम नेक्स्ट में क्लिक करते हैं। और ये देखिए फाइनली जो है ओपन हो चुका है। हम यहाँ नो में क्लिक करते हैं, एक्सेप्ट में क्लिक करते हैं, फिर से एक्सेप्ट करते हैं और ये देखिए हाई का ऑप्शन आ गया, we are getting everything ready to you. अब यहाँ कुछ इस तरह का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ आपको एक मिनट टाइम ले लेगा, उसके बाद ये ऑटोमेटिक आगे चल जाएगा। अब देख सकते हो अपना पूरा सिस्टम कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। अब चलिए हम डायरेक्ट चलते हैं पीसी में, कैमरा ऑफ करते हैं।
अब यहाँ देख सकते हो पूरा का पूरा सिस्टम format हो चुका है, नया विंडोज़ 10 इंस्टॉल हो चुका है, लेकिन यहाँ कोई आइकॉन नहीं आ रहा है, ठीक है। माई कंप्यूटर या माई पीसी का आइकॉन नहीं आ रहा है। ये सब ऐड करने के लिए आपको राइट क्लिक करना है और यहाँ देखिए प्रोफेशनल में आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ एक ऑप्शन दिखाई देगा आपको थैम, थैम वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। फिर उसके बाद यहाँ देख सकते हो रिलेट रिलेटेड सेटिंग में आपको देखने को मिलेगा डेस्कटॉप आइकॉन, इसमें क्लिक कीजिए। फिर यहाँ देख सकते हो कंप्यूटर, जो भी ऐड करना चाहते हो, कंप्यूटर, कंट्रोल पैनल, नेटवर्क। तो अभी हम सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर ऐड करेंगे। सेलेक्ट किए, अप्लाई किए, ओके किए। अब इसे क्लोज करते हैं। अब यहाँ देख सकते हो माई कंप्यूटर का ऑप्शन आ चुका है, मतलब माई दिस पीसी का ऑप्शन आ चुका है, ठीक है। इसे हम नीचे कर लेते हैं, सबसे ऊपर ये रख लेते हैं, इसे हम ऑटो रेंज में क्लिक कर देते हैं, ये ऑटो रेंज होते रहेगा। अब इसे हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं। अब बात रहा आपका कुछ सॉफ्टवेयर था वो अभी नहीं मिल रहा है आपको, तो वो सबसे आसान तरीका अगर आप फॉर्मेटिंग का काम करते हो, ठीक है, अपने डेस्कटॉप laptop का फॉर्मेटिंग काम करते हो,
तो आपको और एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके रखना है। कभी भी किसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, जो भी ड्राइव आपको ज़रूरत पड़ेगा वो सिर्फ इंस्टॉल कर लो, वो पीसी के हिसाब से, laptop के हिसाब से जो भी ज़रूरत वाले सॉफ्टवेयर है वो ऑटोमेटिक डाउनलोड दे देगा, ठीक है। तो वो क्या है अभी हम आपको दिखा देते हैं, एक बार नेट कनेक्ट कर लेते हैं। मेरा ऑलरेडी विंडोज़ 10 में ऑलरेडी सब कुछ आ जाता है, जैसे कि वाईफाई ड्राइवर आ जाएगा। अगर आप विंडोज़ 7 इंस्टॉल करोगे तो शायद नहीं आएगा वाईफाई ड्राइवर और वाईफाई कनेक्ट नहीं होगा। तो इसलिए आपको एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके रखना है पेन ड्राइव में, जो बहुत ही ज़्यादा काम आने वाला है। चलिए हम आपको दिखा देते हैं ऑफलाइन ड्राइव सॉल्यूशन। उसे आप ऑफलाइन भी चला सकते हो, ऑनलाइन भी चला सकते हो, ठीक है। अगर ऑफलाइन वाला डाउनलोड करोगे तो लगभग आठ जी बी तक रहेगा, और ऑनलाइन डाउनलोड करोगे, ऑनलाइन इंस्टॉल करोगे, वो आपके नेट में डिपेंड करता है कि वो आपका नेट कितना स्पीड चल, चल रहा है। तो चलिए हम कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं, जैसे कि अभी मेरे पीसी के अंदर कोई भी ब्राउज़र नहीं है, सिर्फ और सिर्फ यही है। तभी हम आपको दिखा देते हैं, यहाँ पर लिख लेते हैं। आप कोई भी ब्राउज़र ओपन कीजिएगा और यहाँ लिखिएगा ड्राइव। ये देखिए ड्राइव सॉल्यूशन आ चुका था, ये सबसे नीचे है, ये रहा। इसको आइ, इसका आइकॉन आपको दिखा देते हैं, ठीक है, क्योंकि आइकॉन सही पता चलेगा आप फेक डाउनलोड कर रहे हो या फिर ओरिजिनल। इसका होम पेज कुछ इस तरह रहेगा, ठीक है। यूआरएल देख लीजिए, D R P dot S U slash E N. अब यहाँ देखिए इंस्टॉल ऑल रिक्वायर्ड ड्राइव, अब इसमें क्लिक कीजिएगा, फिर यहाँ देखिए सेव में क्लिक कीजिएगा, ये डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ देख सकते हो डाउनलोड हो रहा है, ये छः एम बी का है, ठीक है। इसे डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉल जब करोगे तो जितना भी आपको ज़रूरत है, ठीक है, जो ज़रूरत का चीज़ें हैं वो ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो जाएगा ऑनलाइन। अगर ऑफलाइन आप डाउनलोड करके रखना चाहते हो पेन ड्राइव में तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसे डाउनलोड कर लीजिएगा और सिर्फ इंस्टॉल कीजिएगा। जो भी ज़रूरत का चीज़ें हैं वो ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो जाएगा आपके सिस्टम में। तो बस वीडियो बहुत लंबा हो चुका है, उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आप सभी को अच्छा लगा होगा। bootable ड्राइव कैसे बनाए, पीसी format कैसे करें, पूरी जानकारी आपको मिल गया होगा। अगर कहीं भी परेशानी आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, उसका रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करके जाना, और भी इसी तरह की जानकारी चाहिए तो चैनल से जुड़ सकते हो। मिलते फिर एक नई वीडियो में नए के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।